हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि how to target the friends of people who like your Facebook page, यानी कि फेसबुक के अंदर क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे कि हम जो लोग हमारे फेसबुक पेज को लाइक करते हैं उनके फ्रेंड्स को हम अपनी ऐड दिखा सके, यानी कि हम उनके फ्रेंड्स को जो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करते हैं उन लोगों के फ्रेंड्स को किसी तरीके से क्या हम टारगेट कर सकते हैं या फिर नहीं। सबसे पहले हम इसका रीज़न जानने की कोशिश करते हैं कि हम उन लोगों को क्यों टारगेट करना चाहेंगे। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, जो लोग हमारे फेसबुक पेज को लाइक करते हैं तो उनके फ्रेंड भी चांसेस हैं कि वैसे ही होंगे, यानी कि हमारे प्रोडक्ट के अंदर काफ़ी इंटरेस्टेड होंगे। तो रीज़न अच्छा है, इससे क्या होगा, हमारे फेसबुक एड्स के अंदर जो रिजल्ट है वो अच्छा आने के चांसेस इंक्रीज हो जाएंगे, क्योंकि जो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करते हैं इसका मतलब है वो ऑलरेडी इंटरेस्टेड है हमारे फेसबुक पेज के अंदर सर्विसेज या फिर प्रोडक्ट के अंदर। तो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट निकल के आता है वो ये है कि हम ऐसे लोगों को टारगेट करना चाहते हैं जो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करते हैं, उनसे सिमिलर हों। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक एड्स मैनेजर के अंदर आना है। जो नॉर्मल कैंपेन बनाने की प्रोसेस है सेम वही रहेगी। आपको नहीं पता फेसबुक एड्स को कैसे बनाते हैं या फिर आप डिटेल में फेसबुक एड्स के बारे में जानना चाहते हैं तो ऑलरेडी मैंने दो या तीन प्लेलिस्ट बना रखी हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में हमें डायरेक्ट क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है और ये जो सेटिंग है यानी कि जो ऑडियंस टारगेटिंग की सेटिंग है वो हमारी एड सेट लेवल के ऊपर होती है। तो यहाँ पर हमें ऑब्जेक्टिव चूज़ करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है और डायरेक्ट यहाँ पर मैं आपको बाकी की जो सेटिंग्स हैं वो मैं यहाँ पर नहीं बताऊँगा, मैं सिर्फ जो ऑडियंस टारगेटिंग की सेटिंग्स हैं वो आपको दिखाऊंगा। तो डायरेक्ट हमें यहाँ पर एड सेट के ऊपर आना है और जैसे ही हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर जो ऑडियंस का ऑप्शन है वो यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर आप अपनी ऑडियंस को टारगेट कर सकते हैं। कैसे टारगेट करते हैं वो मैंने ऑलरेडी वीडियो के अंदर बताया है, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे हमें सी मोर ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करना है, यानी कि हम ऐसे लोगों को टारगेट करना चाहते हैं जो हमारे पेज के सिमिलर हैं। तो यहाँ पर मैं जैसे ही कनेक्शन के ऊपर आता हूँ तो उसके बाद में मैं एडिट करता हूँ। एडिट करने के बाद हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन आता है चूज़ करने का, Facebook page, people who currently like और फॉलो your Facebook page, यानी कि हमारे फेसबुक पेज को जो लाइक और फॉलो करते हैं उन लोगों को हम टारगेट कर सकते हैं, उनकी एक ऑडियंस बना सकते हैं। ये जो ऑडियंस है एक कस्टम ऑडियंस बन जाएगी, उसको हम बाद में भी यूज़ कर सकते हैं, वो मैं आगे बताऊंगा कैसे यूज़ करना है। उसके बाद में जो दूसरा ऑप्शन है वो है people similar to those who currently like और फॉलो your Facebook page, यानी कि जो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करते हैं उन लोगों को, उनके जो सिमिलर लोग हैं उनको हम टारगेट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने बताया था कि टारगेट जो उनके फ्रेंड है उनको हम कैसे टारगेट करेंगे, तो ये जो ऑप्शन है ये फेसबुक ने रिमूव कर दिया है। तो यहाँ पर मैं आपको पहले एक स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एक पुराना स्क्रीनशॉट है जिसके अंदर ये ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल था, friends of people who like your page, यानी कि जो लोग हमारे पेज को लाइक करते हैं, ये ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल था। लेकिन फेसबुक ने ये जो ऑप्शन है ये फिलहाल रिमूव करके जो, जो दूसरा ऑप्शन है वो यहाँ पर ऐड कर दिया, people similar to those who like और currently follow your Facebook page. इसको जो रिमूव करने का रीजन है वो मैं अपने थिंकिंग के हिसाब से आपको बता रहा हूँ, क्योंकि लोग यहाँ पर जो अगर मान लीजिए फ्रेंड है, अगर फ्रेंड की बात करें, अब मेरे फ्रेंड की मैं बात करूं तो बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं जो फेसबुक एड्स या फिर जो डिजिटल मार्केटिंग के अंदर इंटरेस्टेड नहीं है, यानी कि जो मेरी फील्ड के हैं वो ऐसे लोग भी मेरे फ्रेंड हैं जो मेरी फील्ड के नहीं हैं, यानी कि जो मेरे इंटरेस्ट सिमिलर इंटरेस्ट हैं वो नहीं है। तो इसलिए फेसबुक ने ये ऑप्शन यहाँ से हटा दिया और इसकी बजाय जो दूसरा ऑप्शन है वो बहुत ही बेटर है, people similar to those who currently like और फॉलो your page. इसको आपको चूज़ करना है। उसके बाद में हमें यहाँ पर अपना पेज चूज़ करना है। जो मैं अपना पेज चूज़ करता हूँ वो मैं अपना पेज मैंने चूज़ किया। तो जैसे ही मैंने पेज चूज़ किया तो यहाँ पर हमारी जो ऑडियंस है वो लुक अलाइक ऑडियंस बन जाएगी। लुक अलाइक ऑडियंस होती है ऐसे लोग जो हमारी करंट ऑडियंस है उससे सिमिलर होते हैं, तो उन उस ऑडियंस को हम लुक अलाइक ऑडियंस बोलते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी ऑडियंस है वो बन चुकी है। अब हमें ऊपर स्क्रॉल करना है और हम यहाँ पर ये देखिए ऊपर यहाँ पर जो हमारी ऑडियंस है उसके अंदर ये ऑडियंस चूज हो चुकी है। अब यहाँ पर मान लीजिए वो आपने ऑलरेडी ये ऑडियंस बना रखी है किसी और पेज के लिए या फिर इसी पेज के लिए, तो जब भी आप ऐड चलाएंगे अगर इस ऑडियंस को आपको टारगेट करना है तो आपको यहाँ पर कस्टम ऑडियंस के अंदर आना है, सर्च के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है, लुक अलाइक के ऊपर आप आइए और यहाँ पर हम देख सकते हैं ऑलरेडी मैंने काफ़ी सारी ऑडियंस बना रखी है। जो दूसरी जो ऑडियंस है वो थ्रू प्ले टेस्ट, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी जो प्रीवियस वीडियो थी उसके अंदर बात की थी कि जो हमारी वीडियो को देखते हैं उनकी ऑडियंस हम कैसे बना सकते हैं, तो वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये तीनों चीज़ें समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर मान लीजिए हमारे पेज को जो लाइक करते हैं उनसे सिमिलर लोगों को हम कैसे टारगेट कर सकते हैं। अगर आपको फेसबुक एड्स के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।